हेलो दोस्तों, आज हम बनाएँगे matar paneer की सब्ज़ी, जो बहुत ही आसान तरीके से बनाई हुई है मैंने। ये आपको बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, बस 10 से 15 मिनट में आपकी सब्ज़ी बन करके तैयार हो जाएगी। तो इसे मैं, इसे बनाने के लिए एक्स्ट्रा बाज़ार से कुछ भी लाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये आपके किचन में जो भी सामान है, बस उन्हीं सब चीज़ों से बन जाएगा और बहुत आसानी से बन जाएगा। ना ही इसमें ज़्यादा मेहनत है और ना ही ज़्यादा इसमें टाइम लगेगा। तो चलिए आगे वीडियो को शुरू करते हैं। अब वीडियो चैनल पे नया है, चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए आगे बताते हैं आपको मैंने इसे कैसे बनाया है। इसके लिए मैंने लिया है 400 ग्राम के लगभग मैंने ये पनीर लिया है। ये बाज़ार से ख़रीदा हुआ पनीर है। तो इसे हम चार टुकड़ों में कट कर लेंगे। तो मैंने इन सबको पनीर को चार टुकड़ों में कट कर लिया है। ये मोटे मोटे टुकड़ों में काटा है इसे हमने। अब हम रखेंगे एक कढ़ाई कढ़ाई में डालेंगे हम सरसों का तेल। तो ज़्यादा नहीं, बस दो या तीन बड़े चम्मच से डालिएगा। अब उसमें जो पनीर जो हमने काट करके रखे थे वो सारे पनीर को हम उसमें डाल देंगे।
हल्का गुलाबी होने तक इन्हें हमें फ्राई करना है।
इन्हें हमें ये उलटते पलटते बस दो साइड से ही फ्राई करेंगे और इन्हें ज़्यादा हमें नहीं भुनना है। चलिए जब तक ये भुन रहा है तब तक हम आगे की तैयारी कर लेते हैं मसाले की। इसके लिए मैंने लिया है तीन मीडियम साइज़ में मैंने प्याज लिया है। तो इन्हें हम रफली बस ऐसे ही काट लेंगे मोटे मोटे टुकड़ों में, क्योंकि हमें इनका पेस्ट बनाना है। तो प्याज को हमने काट लिया है, अदरक ली है मैंने और हरी मिर्च ली है। चलिए, लेकिन ये हार्ड बिल्कुल भी नहीं होंगे।
पनीर को पलट लेते हैं।
चलिए थोड़ा सा ज़्यादा ही फ्राई हो गया है, निकाल लेते हैं कढ़ाई से।
ये इन्हें एक एक करके सारे पनीर के टुकड़ों को।
तो मैंने इन सबको एक प्लेट में निकाल लिया है। अब हम लेंगे एक पनीर का लेंगे, टुकड़ा लेंगे और उसे हम चाकू से काट लेंगे। तो आप इसे अपने हिसाब से जैसा भी आप मनचाहे आकार में आप इसे काट सकते हैं। तो मैंने इसे तो बस ऐसे ही नॉर्मली बड़े बड़े थोड़े पीसों में मैंने काट लिया है। तो बस इसी तरह से हम इसे काट लेंगे। अब इन सबको हम अलग अलग कर लेते हैं। अब इसी तरह से कट करते हुए बाकी के सारे पनीर को भी हम ऐसे ही काट लेंगे। तो ये देखिए मैंने इन सारे पनीर को कट करके रख लिया है। अब हम लेंगे एक बड़ा बर्तन लेंगे और उसमें लेंगे पानी। पानी मैंने इसमें करीब एक गिलास पानी लिया है बड़े गिलास से, और ये पानी ठंडे बिल्कुल भी नहीं है, ये पानी गर्म पानी है, बिल्कुल खौलता हुआ पानी भी नहीं है, बस गर्म पानी है। अब उसमें डाल देंगे थोड़ी सी हल्दी, ज़्यादा नहीं, बस बहुत थोड़ा सा हल्दी डालेंगे और जितना पानी है बस उसी हिसाब से उस, उसी के टेस्ट के अनुसार इसमें नमक डालेंगे और थोड़ी सी इसमें डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर।
अब इन सबको एक बार मिक्स कर लेते हैं चम्मच से। अब जो पनीर जो हमने काट करके रखा हुआ था, वो हम इन सबको इस पानी में डाल देंगे। गर्म पानी में डालने से ये होगा कि ये पनीर जो है, वो बहुत लोगों का कहना होता है कि पनीर को फ्राई करके अगर रख दो तो वो कड़े हो जाते हैं मतलब हार्ड हो जाते हैं। तो इस तरह से पानी में डाल करके रखेंगे तो ये बिल्कुल भी हार्ड नहीं होंगे, ये बिल्कुल सॉफ्ट बने रहेंगे। जैसे कच्चे पनीर होते हैं, बिल्कुल उसी तरह से रहेंगे। तो उन्हें हमने अलग रख दिया है। अब हम आगे की तैयारी कर लेंगे। तो ये हमने कुछ खड़े मसाले लिए हैं, जिसमें एक चम्मच जीरा, लौंग, इलायची, दालचीनी का टुकड़ा है करीब एक इंच के लगभग, और दो इलायची है, बड़ी इलायची। तो बड़ी इलायची का जो है वो उसका दाना जो हमने निकाल लिया, उसका जो छिलका है उसे हमने रख दिया है साइड में। अब इन सबको मिक्सी के जार में डालेंगे और बाकी के जो हमने कट करके रखे थे प्याज, अदरक और हरी मिर्ची, उन सबको भी उस मिक्सी के जार में डाल करके इन सबको पेस्ट बना लेंगे। इसे पीसने के लिए पानी हम नहीं डालेंगे क्योंकि प्याज ही डाला हुआ है इसमें तो इसमें पानी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो सेम उसी कढ़ाई को लेंगे, उसी में थोड़ा सा और तेल डाल देंगे और उसमें डाल देंगे कुछ खड़े मसाले। इसमें मैंने डाला है एक छोटा चम्मच जीरा, एक या दो तेज़पत्ता और जो बड़ी इलायची का जो छिलका जो हमने अलग रखा हुआ था वो भी हम उसी में डाल देंगे। वो जब भुन जाएगा कुछ सेकंड के लिए तो फिर उसमें हम डाल देंगे एक कटोरी के लगभग हरा मटर। अब इन्हें हम हल्का सा भूनेंगे। तो तेल मुझे थोड़ा सा कम लग रहा है तो मैंने इसमें एक बड़े चम्मच के लगभग तेल और डाल दिया है। तेल मैंने सरसों का तेल डाला है। आप जो भी आप खाते हो, आप वो तेल इसमें डाल सकते हैं। साथ ही इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक। जितना मटर है बस उसी के हिसाब से डालेंगे, क्योंकि हमने पानी में भी नमक डाला हुआ है, इसलिए। अब इन सबको थोड़ी देर के लिए ढक करके पकाएँगे ताकि ये मटर जो है वो अच्छे से पक जाए। तो मटर तो पक गई है, ये दबा कर देख लेते हैं। ये देखिए, अब जो मसाले जो हमने पीस करके रखे हुए हैं उसे हम इसमें डाल देंगे। इस बार थोड़ा सा चला लेते हैं। इसके बाद हम डालेंगे धनिया पाउडर। तो धनिया पाउडर हमने डेढ़ चम्मच डाला है। थोड़ी सी हल्दी डाल देंगे और थोड़ा सा डालेंगे इसमें लाल मिर्च पाउडर। अब इन सबको मिक्स कर देंगे।
थोड़ी देर ढक कर के पकाएँगे। जब तक वो पक रहा है तब तक हम एक टमाटर लेंगे बड़े साइज़ में और उसे हम पेस्ट बना लेंगे। अब मसाले को हम देख लेते हैं। तो मसाला तो थोड़ा सा भुन गया है। इसमें डाल देंगे हम जो टमाटर जो हमने पीस करके रखा हुआ था वो टमाटर का पेस्ट, और उसी में डाल देंगे थोड़ा सा पानी, आधा कप। अब इन सबको मिक्स कर देंगे और चलाते हुए थोड़ी देर के लिए भून लेंगे। इसके साथ ही इसमें डाल देंगे करीब दो छोटे चम्मच से कश्मीरी लाल मिर्च, इससे कलर अच्छा आता है। इसके साथ ही डाल देंगे इसमें हम दो बड़े चम्मच मलाई। तो मलाई को हमने निकाल करके फेंट लिया था, तो ये वही है, घर का निकला हुआ है। अब इसे हम डाल करके चला देंगे और इसमें डाल देंगे वो पनीर जो हमने पानी में डाल करके रखा हुआ था, और इसे हम एक बार मिक्स कर देंगे। अब ये इस समय आप थोड़ा सा नमक टेस्ट कर लीजिएगा, अगर नमक कम लगे तो आप डाल लीजिएगा। अब इसमें डाल दें, थोड़ी देर के लिए इसे हम खौला देंगे। जब ये खौल जाएगा तो ये जो है, ये सारा तेल जो है, मसाले जो हैं वो सब ऊपर आ जाएँगे। तो उसी स्टेज पे हम डाल देंगे इसमें कसूरी मेथी और दो चम्मच इसमें डालेंगे घी घी या बटर, जो भी आप डालना चाहें वो आप अपने हिसाब से डाल लीजिएगा। इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अब मेरी सब्ज़ी तो बन कर के तैयार हो गई है। इसमें डाल देंगे थोड़ा सा गरम मसाला, ये घर का बना हुआ मसाला है तो वही मैंने डाला हुआ है। तो वैसे मेरी सब्ज़ी जो है वो बन करके तैयार हो गई है। आपको रेसिपी अच्छी लगी हो, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching.